नमस्कार दोस्तों, Harsh Ke Saath Raj यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस लेक्चर में हम सभी तिरसठवीं बीपीएससी का जो मेंस का क्वेश्चन पेपर है उनको देखेंगे कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं। ये आगामी जो पैंसठवीं का मेंस होने वाला है, साथ ही साथ छियासठवीं का जो आने वाला है, उनको मद्देनज़र रखते हुए मैं लेक्चर बना रहा हूँ। जो भी स्टूडेंट अपने आप को समझ रहे हैं कि मैं छियासठवीं का मेंस दूंगा या जिनका पैंसठवीं का प्री हो चुका है मेंस देंगे, उनको जीएस पेपर का जो मेंस का क्वेश्चन है उनको देखना बहुत ज़रूरी होता है और देखना भी चाहिए, क्योंकि उनको ये मालूम चल सके कि किस प्रकार से बीपीएससी द्वारा प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखते हैं कि हम जीएस पेपर वन और जीएस पेपर टू के सभी क्वेश्चन को आज इस लेक्चर में देखेंगे। तो दोस्तों, एट फर्स्ट जो पहली बार बीपीएससी का मेंस दे रहे हैं या देंगे, उनको इंस्ट्रक्शन और उनको मालूम होना चाहिए कि किस प्रकार और कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि समान अध्ययन प्रश्न पत्र वन में तीन खंड है, जो कि पहला खंड है भारत का आधुनिक इतिहास और संस्कृति, सेकंड है कि करेंट से पूछा जाता है, और थर्ड खंड जो है उनमें स्टैटिक्स से सवाल पूछे जाते हैं। तो देखिए, आप यहाँ पर जो दूसरा लाइन कहा गया है कि answer eighth question selecting three each from section one and section two and two from section three. कहने का ये तात्पर्य है कि आप सेक्शन वन और सेक्शन दो से तीन तीन क्वेश्चन को का जवाब देना है, साथ ही सेक्शन तीन में जो है उनका दो क्वेश्चन का जवाब देना है। तो इंस्ट्रक्शन में यही है, इंस्ट्रक्शन पढ़ना चाहिए। चलिए अब मैं सीधा क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए खंड वन, तो मैं आपको बताया कि सिलेबस में स्पष्ट लिखा हुआ है, जब आप सिलेबस में जाकर देखेंगे तो आपको स्पष्ट लिखा हुआ है मेंस के सिलेबस में कि प्रथम प्रश्न में जो है भारत का आधुनिक इतिहास और भारतीय संस्कृति, तो उनसे सवाल खंड वन में पूछा गया है। तो पहला क्वेश्चन है, गांधी जी के सामाजिक एवं सांस्कृतिक विचारों की महत्ता का वर्णन कीजिए। तो ऑलमोस्ट ये हर बुक में आपको मिल ही जाएगा गांधी जी के बारे में। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे तरीक़ा से जानकारी, वैसे भी आप बीपीएससी का मेंस दे रहे हैं या यूपीएससी का, आपको गांधी जी के बारे में जानकारी हर, उनका हर पहलू, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, जो भी सोशल मूवमेंट में काम किए हैं, उस पर आपको गहन अध्ययन करना ज़रूरी होता है। इससे सवाल ऑलमोस्ट हर एग्जाम में, खास कर कर स्टेट पीसीएस, यूपीएससी में पूछे ही जाते हैं। तो इसमें स्पष्ट सवाल सीधा सीधा है कि गांधी जी के सामाजिक और सांस्कृतिक विचारों की महत्ता का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन कहता है कि बिहार में सन अठारह सौ सत्तावन से सन उन्नीस सौ सैंतालीस तक पश्चात शिक्षा के विकास की विवेचना कीजिए। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच यहाँ स्पेशलाइजेशन कर दिया गया है, बिहार से स्पेशल कर दिया गया है कि हमारा शिक्षा व्यवस्था जो बिहार का रहा है उस समय सत्तावन से लेकर सैंतालीस तक कैसा शिक्षा व्यवस्था रहा है, उनके बारे में आपको आंसर देना था। थर्ड क्वेश्चन है कि सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के योगदान की विवेचना कीजिए। तो आप यहाँ समझ रहे हैं, देखिए क्वेश्चन ये तो सीधा सीधा है, लेकिन आप देखिए लास्ट टर्मोलॉजी जो है विवेचना कीजिए, मूल्यांकन कीजिए, ये सब शब्द जो टर्मोलॉजी है आप बहुत डिपेंड करता है कि आप क्वेश्चन का आंसर किस प्रकार से दे रहे हैं, सभी का मीनिंग थोड़ा-थोड़ा अंतर होता है। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन में यही बात कहा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के योगदान की विवेचना कीजिए। ये भी उतना टफ क्वेश्चन नहीं था, आपको हर बुक में सीधा मिल जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन है, देखिए बिहार में संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन से छप्पन में जो हुआ था उनके कारणों एवं परिणामों का मूल्यांकन करना है। तो इस सवाल का भी जवाब देना है आपको। फिफ्थ क्वेश्चन है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह 1917 के कारणों एवं परिणामों का वर्णन कीजिए। तो <clears throat> फिफ्थ क्वेश्चन भी आप देख लिया। और सिक्स्थ क्वेश्चन है जो कि खंड वन का लास्ट क्वेश्चन है, पटना जो कलम चित्रकला शैली की मुख्य विशेषता का परीक्षण कीजिए। तो आप देख चुके हैं कि प्रथम खंड में आपको अधिकतर बिहार से ही इतिहास पूछा गया है, तो आपको फोकस्ड उसी पे होना है, बिहार से ज़्यादा रिलेट करके आपको पढ़ना होगा, तो आप इस पर ही फोकस करें। और इतिहास छः क्वेश्चन थे, इसमें तीन क्वेश्चन आपको जवाब देने हैं। जो आपको लगता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छा बेहतर लिख सकता हूँ तो आप तीन क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। देखिए खंड दो, खंड दो में हमारा सिलेबस बीपीएससी के मेंस में लिखा हुआ है, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व का वर्तमान घटना चक्र।
तो देखिए, जब करेंट से पूछा गया है तो बिमस्टेक सेवन्थ क्वेश्चन कहता है, बिमस्टेक संगठन को स्पष्ट कीजिए। बिमस्टेक देशों के संगठन के हाल ही में हुए काठमांडू सम्मेलन के परिणामों पर प्रकाश डालिए। भारत के हित, आशाएँ और अपेक्षाएँ, अपेक्षाओं से संबंधित विषयों की विवेचना कीजिए। तो देखिए, आपको जो अपने तैयारी करी होगी, कर रहे होंगे, तो बिमस्टेक का जो अभी हाल ही में सम्मेलन हुआ है, तो पहले आपको बिमस्टेक के बारे में बताना है कि इसमें कितने सदस्य होते हैं। उनको आप अगर राउंड फिगर मैप से बता देते हैं तो और बेहतर आंसर होगा। साथ ही साथ इस सम्मेलन का जो परिणाम क्या हुआ, जो हाल ही में काठमांडू में हुआ था, उन पर क्या उसका किस पहलू पर प्रकाश डाला गया परिणामों पर, और साथ में जब भारत देश से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं तो भारत की क्या आशाएँ और अपेक्षाएँ इस विषयों पर क्या उम्मीद हुई है, इन पहलू पर आपको लिखना था। एट्थ क्वेश्चन है, रोहिंग्या शरणार्थी संकट की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। इस संकट की उत्पत्ति एवं समाधान में म्यांमार, चीन, भारत एवं बांग्लादेश की भूमिका का वर्णन कीजिए। रोहिंग्या शरणार्थी के संदर्भ में मानवाधिकार के हनन पर प्रकाश डालिए। तो देखिए, जो अभी हाल ही में पेपर ऊपर में आपको बहुत से ऐसे आर्टिकल आए, उनमें हर पहलू से बताया गया था कि रोहिंग्या शरणार्थी पहली बात तो आपको क्या है, आलोचनात्मक कर दीजिए। उनके बाद म्यांमार, चीन, भारत एवं बांग्लादेश इस रोहिंग्या जो समुदाय हैं इन पर क्या अपना राय दे रहे हैं। साथ में रोहिंग्या समुदाय के साथ जो इतना मानवीय घटना या जो भी हो रहा है, मानवाधिकार हनन पर भी प्रकाश आपको डालना है। नाइन्थ क्वेश्चन है, टू प्लस टू वार्ता क्या है? भारत एवं ईरान के द्विपक्षीय संबंधों के संदर्भ में भारत एवं अमेरिका के बीच हुई टू प्लस टू वार्ता को स्पष्ट कीजिए। तो आप जानते होंगे कि टू प्लस टू वार्ता क्या है, तो जान रही हैं कि अमेरिका और भारत के साथ हुआ था, एक विदेश मंत्री एक सैन्य मंत्री होंगे, उधर से भी एक विदेश मंत्री और एक सैन्य मंत्री। तो आपको टू प्लस टू वार्ता का एक सटीक आंसर बता देना है कि ये किन दो नेताओं के साथ होता है। साथ में यहाँ दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत और ईरान के द्विपक्षीय संबंध के संदर्भ में भारत एवं अमेरिका के बीच हुई टू प्लस टू वार्ता का स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, ईरान के साथ भारत अमेरिका का थोड़ा सा रिलेशन अच्छे नहीं है, तो उन पर जो हुआ है भारत ईरान के साथ द्विपक्षीय, उनके बाद भारत अमेरिका के पास टू प्लस टू वार्ता हुए, तो इस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा उन पर आपको विवेचना करना है।
टेंथ क्वेश्चन है, एनआरसी विवाद से आप क्या समझते हैं? इस विवाद में निहित राजनीतिक मंशाओं की स्पष्ट कीजिए। इस मुद्दे के अंतर्राष्ट्रीय प्रभावों की भी विवेचना कीजिए। तो देखिए, स्पष्ट जो सेकेंड टॉपिक है, खंड है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, आपको देखिए हूबहू उस प्रकार से ही सवाल पूछे गए हैं। तो एनआरसी के विवाद को आपको समझाना है, साथ में इस विवाद में राजनीतिक मंशाओं को स्पष्ट करना है और इस मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव का भी विवेचना करना है कि जो हमारा देश में एनआरसी लागू हुआ उस पर अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव क्या पड़ेंगे, उन पर भी आपको लिखना है। अलेवेंथ क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट कीजिए, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को स्पष्ट कीजिए। आज अंतर्राष्ट्रीय समुदाय जो है इस किस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के खतरे को की समाप्ति के लिए प्रयास कर रहा है, संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या योगदान इसमें है? तो आपको इस सवाल का जवाब देना है कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को स्पष्ट करना है, साथ में संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या योगदान रहा है वो भी आपको स्पष्ट करना है। जो खंड सेक्शन थर्ड है, इसमें आपको दो सवाल का जवाब देना है, ये स्टेटिक्स से है। तो आप, मैं वैसे इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप उससे जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें स्टेटिक्स है, स्टेटिक्स का आप दो क्वेश्चन इसमें बनाने होंगे आपको। तो नेक्स्ट अब देखते हैं जो बीपीएससी का जो प्रश्न पत्र दो हैं उनके सवाल देख लेते हैं कि किस प्रकार से सवाल उसमें आए जाते हैं। तो देखिए, समान अध्ययन जो प्रश्न पत्र दो हैं उसमें भी उसी प्रकार से सवाल पूछे जाते हैं। इसमें भी तीन खंड हैं, जिनमें से खंड एक और दो से तीन तीन सवाल का प्रश्न देना है और थर्ड खंड से दो सवाल का जवाब देने हैं। <clears throat> तो देखिए, प्रश्न पत्र दो में उनका जो तीन खंड है, प्रथम खंड में भारतीय राज्य व्यवस्था के बारे में पूछा जाएगा, सेकेंड खंड में भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में पूछा जाएगा और भूगोल के बारे में, और थर्ड खंड में जो है हमारा साइंस टेक, जो भारत का विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विषय में पूछा जाएगा आपसे। तो देखिए, खंड एक में हमारा पॉलिटी भारतीय संविधान से क्या पूछा गया है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के संचालन में भारत के निर्वाचन आयोग की भूमिका की गंभीरता से जांच करें। इस संबंध में चुनाव पहचान पत्र किस उद्देश्य से कार्य करता है? तो देखिए, जो हमारा भारतीय संविधान का भाग 15 में जो एक स्वतंत्र आयोग संस्था, जो निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है कि चुनाव संचालन में उनकी कैसी भूमिका रही है और जिस समय से इनका गठन किया गया है उन्नीस सौ बावन से, और इस संबंध में चुनाव पहचान पत्र है, जो कि हम लोग मतदाता सूची में जो नाम रहता है मतदान पत्र, उनके, उनका क्या उद्देश्य है, उनका क्या कार्य है, उनके बारे में आपको इसमें बताने हैं। उनके बाद देखिए सेकेंड क्वेश्चन कहता है, क्या आप सहमत हैं कि भारतीय राजनीति आज मुख्य रूप से वर्णात्मक राजनीति के बजाय विकास राजनीति के आसपास घूमती है? बिहार के संदर्भ में चर्चा कीजिए। तो देखिए इसमें स्पष्ट कहा गया है कि विकास की राजनीतिक अब ज़्यादा हावी हो रहा है, चाहे वो कोई भी जगह हो। तो लेकिन यहाँ स्पष्ट कर दिया कि बिहार के संदर्भ में आपको इस पर चर्चा करना है कि भारतीय राजनीति का मुख्य जो रूप रहा है अब डेवलपमेंट पर आधारित चल रहा है, तो वो आपको वर्णित करना है विथ एग्जाम्पल देकर बिहार के संदर्भ में। थर्ड क्वेश्चन देखिए कहता है कि हाल ही के दिनों में भारतीय भारतीय पार्टी की राजनीतिक पर बढ़ते क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के प्रभाव क्या हैं। तो देखिए जिस प्रकार से वर्तमान समय में भारतीय राजनीतिक में अभी राष्ट्रीय पार्टी की संख्या एट है, तो एट राष्ट्रीय पार्टी हैं, लेकिन क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का प्रभाव उन पर क्या रहा है, क्या पड़ रहा है भारतीय पार्टी में, तो उनके बारे में आपको बताना है कि क्या इनकी महत्ता है। जो राज्य की पार्टी हैं, जो क्षेत्रीय छोटे-छोटे बहुत सारे राजनीतिक दल हैं, उनकी क्या महत्ता रही है, उनके बारे में आपको बताने हैं। फोर्थ क्वेश्चन है कि संविधान और संवैधानिकता के बीच क्या अंतर है। भारत के सुप्रीम कोर्ट भारत के सुप्रीम कोर्ट द्वारा अनुमोदित मूल संरचना के सिद्धांत के बारे में गंभीरता से जांच कीजिए। तो देखिए आपको संविधान और संवैधानिकता के बीच अंतर पहले बताना है, उसके बाद भारत के सुप्रीम कोर्ट द्वारा अनुमोदित मूल संरचना, जो कि बेसिक स्ट्रक्चर आपने सुना होगा, बार-बार जब कोई भी वर्डिक्ट आती है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का कहना रहता है कि अगर मूल ढांचा का कुछ हनन होगा तो उस पर सुप्रीम कोर्ट स्वतः एक्शन लेकर उस कानून का रद्द कर देती है। तो ये मूल संरचना किस पर आधारित है, अभी तक क्या संविधान में वर्णित किया गया है या सुप्रीम कोर्ट द्वारा मूल संरचना में क्या-क्या चीज़ आएंगे, उनको आपको गंभीरता से जांच कर कर लिखना था इसमें। फिफ्थ क्वेश्चन है कि केंद्र प्रायोजित योजनाएं केंद्र और राज्य के बीच हमेशा विवाद का मुद्दा रही है, प्रासंगिक उदाहरणों का हवाला देते हुए चर्चा करें। तो देखिए ये करेंट से ही है, लेकिन इसमें कह रहा है कि कहा जा रहा है कि जो केंद्र द्वारा योजनाएं लागू की जाती है, जैसे जनधन योजना है, केंद्र द्वारा लाया गया है, गैस का है, उज्ज्वला योजना, बहुत सारे ऐसे योजनाएं हैं, लेकिन उस योजना को राज्य द्वारा धरातल पर लागू नहीं किया जाता है या नहीं कर पाया जाता है। तो राज्य और केंद्र के बीच हमेशा ये विवाद रहता है। तो रिसेंट के कुछ योजनाओं का नाम हवाला देते हुए आपको इस पर जवाब देना है, लिखना था, तो यही इस सवाल में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है खंड दो। खंड दो में देखिए सेकेंड पत्र में भारत का अर्थव्यवस्था और भारत का भूगोल के बारे में दिया गया है, तो उनमें देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है कि भारत वर्तमान में भारतीय कृषि की प्रमुख समस्या समस्याओं पर प्रकाश डालते हुए उन्हें दूर करने हेतु सुझाव दें। साथ ही भारतीय कृषि विकास हेतु सरकार द्वारा चलाए जा रहे प्रमुख कार्यक्रम की चर्चा करें। तो देखिए, कृषि अधिकतर लोग हमारे कृषि पर डिपेंड है, तो भारतीय कृषि में अभी प्रमुख समस्याएँ क्या है, किस ये समस्या को आपको बताना है। साथ ही सुझाव भी देना है कि उस समस्या का निदान किस प्रकार होगा। साथ ही साथ कि भारतीय कृषि के विकास में भारत सरकार द्वारा या राज्य सरकार द्वारा किस प्रकार के कदम कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो अभी वर्तमान समय भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री किसान निधि योजना भी लाया गया था। साथ ही साथ आप देखें एक कमेटी गठित हुई है 2022 में किसान के आय दुगुना करना है। तो आपको इस सभी तरीके के हवाला देते हुए आपको उस प्रश्न का जवाब देना है कि सरकार ये ये कदम उठा रही है। सेवन्थ क्वेश्चन है, भारत में गरीबी के अनुमान पर चर्चा करते हुए गरीबी के लिए जिम्मेदार कारकों की व्याख्या करें। भारत सरकार द्वारा गरीबी दूर करने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो देखिए, इसमें स्पष्ट इस क्वेश्चन का तात्पर्य यही है कि भारत में जो गरीबी अनुमान पर चर्चा करते हैं कि हम किस पर निर्धारित है, जैसे तेंदुलकर कमेटी आया हुआ था, रंगराजन कमेटी आया हुआ था, उसने सभी ने निर्धारित किया है कि ग्रामीण लोग इतने कमाएँगे तो गरीब नहीं है, शहरी लोग इतने कमाएँगे तो गरीब नहीं है। तो आपको उस सभी कारकों पर पहलू पर विचार कर कर लिखना है। साथ ही साथ भारत सरकार द्वारा जो गरीबी उन्मूलन के लिए क्या-क्या कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, आपको कुछ एस डी जी में, एस डी जी में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भी प्रथम जो गोल है ये गरीबी उन्मूलन का ही है, तो प्रथम या सेकंड है शायद, तो उन सभी का हवाला देते हुए भारत सरकार भी क्या-क्या कदम उठा रहे हैं उस कार्यक्रम को भी आपको स्पष्ट लिखना है।
एट्थ क्वेश्चन है, एट्थ क्वेश्चन में कहता है कि भारत के प्रमुख बड़े पैमाने पर, भारत के प्रमुख बड़े पैमाने के उद्योग भौगोलिक क्षेत्र, भौगोलिक दृष्टि से कुछ विशेष क्षेत्रों में ही स्थापित हो पाए हैं। इसके कारणों की व्याख्या करें एवं भारत के प्रमुख बुनियादी उद्योग की, उद्योगों की व्याख्या करें। तो देखिए, आप जब देखते हैं ओवरऑल ऑल इंडिया को, तो आप किसी खास क्षेत्र में ही आप देख पाते हैं कि भौगोलिक उद्योग जो है, उद्योग धंधा जो है वहीं पर स्थापित हो पाया है। इनका क्या कारण है ये आपको बताना है। साथ ही साथ भारत की प्रमुख बुनियादी उद्योग की भी जो बुनियादी रूप से चाहिए भारत को उसमें होना चाहिए, उनको भी आपको स्पष्ट व्याख्या करना है। तो ये हो चुका आपका एट्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन कहता है कि भारत में पाए जाने वाले प्रमुख खनिजों की विस्तार से व्याख्या कीजिए। तो जो खनिज है, प्रमुख खनिज, देखिए जब आप क्वेश्चन पढ़ते हैं तो उनके मूल स्ट्रक्चर, जो मूल कारक शब्द हैं, उन पर विशेष ध्यान दें। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है प्रमुख खनिजों का विस्तार। प्रमुख खनिज, आपको खनिज तो बहुत प्रकार के होंगे, लेकिन आपको जो मूल रूप से ज़्यादा है उनके बारे में विस्तार से व्याख्या करना है। भारतीय अर्थव्यवस्था के आर्थिक विकास में इनके योगदान पर चर्चा करना है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था जो है उनके आर्थिक विकास में, आर्थिक विकास में कैसा जो प्रमुख खनिज है किस प्रकार योगदान कर रहे हैं उन पर चर्चा करना। साथ ही साथ भारत में नई खनिज नीति की प्रमुख बातों को भी बताना है। तो आप देख रहे हैं कि इसमें भी करंट से कुछ लिंक कर दिया गया। हाल ही में अभी नई खनिज नीति भी आ, आ चुका है, तो उसमें किन बातों पर महत्व दिया गया है, किन बातों को जोर दिया गया है, उनको भी आपको स्पष्ट रूप से इसमें वर्णन करना है। खंड तीन, खंड तीन में देखिए भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका का वर्णन कर किया गया है, जो सिलेबस में स्पष्ट रूप से लिखा गया है। तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ साइंस टेक से ही सवाल रहेंगे, जिनमें से आपको दो सवाल का आंसर इसमें देना है। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन, दस टेंथ क्वेश्चन यही कहता है खंड तीन में कि नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में प्रगति हमारे देश के विकास में किस प्रकार से सहायक है, विस्तार से चर्चा करें। तो आपको देखिए मूल शब्द इसमें क्या मिलता है, नाभिकीय ऊर्जा। तो नाभिकीय ऊर्जा के बारे में बताना है। नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में प्रगति हमारे देश, हमारा देश में विकास के किस प्रकार सहायक हैं, विस्तार से समझाएँ। नाभिकीय ऊर्जा किस प्रकार से देश की कुल ऊर्जा के उत्पादन के क्षेत्र में सहायक है, चर्चा करें। और नाभिकीय ऊर्जा के सकारात्मक और ऋणात्मक पक्ष पर भी स्पष्ट आपको करना है। इस सवाल में यही मूल रूप से पूछा जा रहा है।
एलेवेंथ क्वेश्चन है, उपग्रहों को अंतरिक्ष में स्थापित करने के क्षेत्र में भारत में क्या प्रगति की है? तो देखिए, जो हमारा उपग्रह है, लॉन्चिंग सैटेलाइट जो है, जो अंतरिक्ष में स्थापित करने के क्षेत्र में भारत क्या प्रगति किया है? तो आपने हाल ही में पेपर या न्यूज़ में सुना होगा, टीवी चैनलों में, कि हमारा जो अंतरिक्ष यान है बहुत दूसरे देशों का भी उपग्रह स्थापित कर रहे हैं, तो उस पर आपको बताना है। साथ ही सेकेंड बात यह कहता है कि एक से अधिक उपग्रह को एक साथ अंतरिक्ष में भेजे जाने के सकारात्मक और ऋणात्मक पक्ष भी स्पष्ट करने हैं। तो देखिए, यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है, जब हम सभी पेपर में पढ़ते हैं कि भारत का जो इसरो है दूसरे देशों का भी उपग्रह है जो स्थापित कर रहे हैं, तो आप उसमें सकारात्मक देखते हैं, लेकिन इसमें सकारात्मक के साथ नकारात्मक पक्ष भी पूछा गया है। क्या नकारात्मक होगा, तो उस पर भी आपको ध्यान देना है और नकारात्मक भी पूछा गया है। साथ में देखिए, भारत के इस क्षेत्र में प्रवेश करने प्रवेश करने से देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने किस प्रकार सहायक मिलेगी। तो आप समझ पा रहे हैं कि भारत जो इस तरह के उपग्रह जो लॉन्च कर रहे हैं, स्थापित कर रहे हैं, तो उससे क्या भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या मजबूती मिलेगी, आप उसको स्पष्ट करना है। ट्वेल्थ क्वेश्चन कहता है कि सॉफ्टवेयर से आप क्या समझते हैं। देखिए, ये साइंस टेक का खंड है, तो आपको डायरेक्ट उसी से सॉफ्टवेयर से आप क्या समझते हैं, देश के आर्थिक विकास में कैसे सॉफ्टवेयर उद्योग रीढ़ की हड्डी के समान है, समझाएँ। कंप्यूटर की भाषाओं के विकास पर अपना मत स्पष्ट करें तथा समझाएँ कि हमारा देश का इस क्षेत्र में क्या योगदान है। तो सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताना है यह किस प्रकार से हमारा देश के लिए रीढ़ का हड्डी के समान है, उनको भी समझाना है। साथ ही कंप्यूटर की भाषा के विकास पर अपना मत स्पष्ट करें, समझाना है और देश में किस प्रकार योगदान दे रहे हैं। थर्टीन क्वेश्चन है और ये लास्ट क्वेश्चन है जीएस पेपर सेकेंड का। कहता है कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले प्रभाव को कम करने कम करने के लिए किए जाने वाले प्रयासों में भारत का क्या योगदान है। निकट भविष्य में पूरा विश्व इस ग्रह के मानव के द्वारा की जाने वाली गतियों के कारण पानी में डूब जाएगा। उत्कथन का जो विचार स्पष्ट करें। तो देखिए, सबसे पहले आपको ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बताना है, क्या है ग्लोबल वार्मिंग। साथ में ग्लोबल वार्मिंग से होने वाले प्रभाव को कम करने के लिए भारत द्वारा किन किन कदम उठाए जा रहे हैं। जिसने अपने रियो सम्मेलन जाना होगा, वहीं से ग्लोबल वार्मिंग के लिए पूरे देश एक जगह गठित हुए थे। तो भारत ने अपना क्या क्या पक्ष रखा है या भारत अभी वर्तमान समय में कौन-कौन से कदम उठा रहे हैं। साथ में एक कथन दिया गया है इससे लिंक कर कर कि निकट भविष्य में पूरा विश्व इस ग्रह के मानव के द्वारा की जाने वाली गतियों गलतियों के कारण पानी में डूब जाएगा। तो निश्चित रूप से और इस कथन पर विचार कीजिए। जिस प्रकार से मानव द्वारा अपनी खुशी के लिए हर प्रकार से पेड़ पौधों को जो जिस तरह से विनाश किया जा रहा है, उन सभी को आपको आधार बनाकर इस क्वेश्चन का जवाब देना है। तो ये जीएस पेपर का लास्ट क्वेश्चन था। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लग रहा है, और मैं बता दूं कि इस पूरा पीडीएफ को मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक रहेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।